आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
थाना खंदौली पुलिस ने अवैध हथियार की फैक्ट्री पकड़ी है। शमसुद्दीन नाम के व्यक्ति को गिरफ्तार भी किया है। शमसुद्दीन अवैध हथियारों की मरम्मत के साथ साथ अपने भी हथियार बनाकर बेचा करता था।
ये शमसुद्दीन है। शमसुद्दीन को थाना खंदौली पुलिस ने गिरफ्तार किया है। शमसुद्दीन थाना खंदौली नगला गड़िया का रहने वाला है। ऐसा बताया गया है कि शमसुद्दीन अवैध हथियार बनाने की फैक्ट्री चलाया करता था। तो वैल पर पुलिस ने छापा मारा और अवैध शराब की फैक्ट्री पकड़ी। तमाम उपकरण और दो तमंचे के साथ कारतूस भी पुलिस ने बरामद किए हैं। शमसुद्दीन अवैध हथियार बनाकर सप्लाई करता था।
ये श्रीमान वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा अपराध एवं अपराधियों के नियंत्रण हेतु जो अभियान चलाया जा रहा था, उसके अंतर्गत थानाध्यक्ष खंदौली व उनकी टीम द्वारा मुखबिर की सूचना पर नगला गड़रिया के पास से के ट्यूबवेल के पास से एक व्यक्ति शमसुद्दीन को गिरफ्तार किया गया, जो कि एक असलहे की फैक्ट्री चला रहा था। उसके पास से दो अवैध तमंचे, सात कारतूस अलग अलग बोर के तथा असलहा की फैक्ट्री के सामान बरामद हुए हैं। उसे गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है। मुकदमा पंजीकृत कर दिया गया है। आवश्यक कार्रवाई की जा रही है।
जानकारी के मुताबिक शमसुद्दीन जहां अपने हथियार बनाकर बेचा करता था, वहीं अपराधियों द्वारा लाए गए अवैध हथियारों को ठीक भी करता था। मरम्मत करने का काम शमसुद्दीन लंबे समय से करता चला आ रहा था। फिलहाल पुलिस का कहना है कि छानबीन की जा रही है, जांच पड़ताल की जा रही है, जिससे इस बात का भी पता चल सके कि आखिर शमसुद्दीन किन लोगों को हथियार पहुंचाता था।
नहीं, वो अकेला ही चलाता था। काफ़ी उसकी लगभग पचपन साठ वर्ष की उम्र है और ये जो असलहे अवैध तमंचे वगैरह हैं, अगर उसमें कोई खराबी हो जाती थी तो उसको भी सुधार करता था और अपना भी असलहे बनाता रहता था। ये सूचना प्राप्त हुई थी, इसके आधार पर थानाध्यक्ष खंदौली द्वारा कार्रवाई की गई है।
शमसुद्दीन को गिरफ्तार कर लिया गया है, हथियार बनाने का सामान बरामद कर लिया गया है। अब आवश्यकता उन लोगों को पकड़ने की है जो शमसुद्दीन से हथियारों को ठीक कराया करते थे। इसके अलावा जो लोग हथियार खरीदते थे। शमसुद्दीन अवैध हथियारों के मरम्मत का काम किया करता था। इसके अलावा अपने भी अवैध हथियार बनाकर बेचा करता था। पुलिस ने शमसुद्दीन के कारखाने में पकड़ा है। अवैध हथियार बनाने वाले और मरम्मत करने वाले उपकरण भी पुलिस ने जब्त किए हैं। पुलिस पूरी जांच पड़ताल में जुटी हुई है। ऐसा बताया गया है कि लंबे समय से शमसुद्दीन इस काम को करने में लगा हुआ था। मौत का सामान शमसुद्दीन तैयार भी करता था। पुलिस का कहना है कि पूछताछ की जाएगी, इस बात का भी पता लगाया जाएगा कि शमसुद्दीन इन हथियारों को कहां तक पहुंचाता था, किन लोगों के हाथ में इन हथियारों को सौंपता था और कौन ऐसे लोग हैं जो शमसुद्दीन से अपने अवैध हथियारों की मरम्मत कराने के लिए आया करते थे। अपने साथी अखिलेश दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.